आज समाज में अधिकांश माँ बाप के ऊपर बेटी पहाड़ सा भार क्यों है? बेटी पहाड़ सा भार क्यों है?
भार क्यों है?
क्यों इसके जन्मते ही, क्यों इसके जन्मते ही माँ बाप के चेहरे पर उदासी छा जाती है? शायद यही जानकर कि यह बड़ी होकर सर पर बड़ा खर्च का बोझ बनेगी, सर पर बड़ा बोझ का खर्च बनेगी, खर्च का बोझ बनेगी।
बड़ी बात है।
ब्याहते वक्त कर्ज में डालेगी, ब्याहते वक्त कर्ज में डालेगी, चुकाते चुकाते घिस जाएगा जीवन, चुकाते चुकाते घिस जाएगा जीवन।
कर्ज में डाल।
बुढ़ापे में ये हमसे दूर हो जाएगी, बुढ़ापे में ये हमसे दूर हो जाएगी। तभी सोच के कुछ लोग, तभी इस सोच के कुछ लोग इसे या तो जन्म से पहले मारते हैं, कुछ लोग इसे जन्म से पहले मारते हैं या जन्मोपरांत मारते हैं, ताकि ताकि दहेज दानव के समक्ष खड़ा होना न पड़े, ताकि दहेज दानव के समक्ष खड़ा होना न पड़े, हर झंझट से मुक्ति मिल जाए, हर झंझट से मुक्ति मिल जाए। <clears throat> लेकिन वहीं पुत्र जन्म पर, लेकिन वहीं पुत्र जन्म पर इनके घर बड़ा जश्न मनता है, इनके घर बड़ा जश्न मनता है, मंगल गीत सोहर होता है, इनके चेहरा फूल सा खिला दिखता है। शायद इसलिए कि पुत्र मरने तक साथ रहेगा, पुत्र मरने तक साथ रहेगा, बुढ़ापा का सहारा बनेगा, बुढ़ापा का सहारा बनेगा। सबके समक्ष, सबके समक्ष मेरा सवाल है, सबके समक्ष मेरा सवाल है, जब बेटी लक्ष्मी है, जब बेटी लक्ष्मी है, घर की शोभा यही है, तब क्यों यह भार है, तब क्यों यह भार है, क्यों इनकी संख्या कम की जा रही है, क्यों इनकी संख्या कम हो जा रही है।
बहुत बढ़िया सर।
नतीजा यह हो रहा है कि आज हर गांव में देखा जाता है, आज हर गांव में देखा जाता है, दस पांच कुंवारे लड़के मिलते हैं, दस पांच कुंवारे लड़के मिलते हैं। हैं बेटी क्यों भार है, बेटी क्यों भार है।
बहुत बहुत आभार सर।
Thank you.